Good morning student, welcome to my channel. बेटा आज हम करेंगे class 10th की मैथ्स की वर्कशीट, वर्कशीट नंबर 67, जो कि आपकी डेट 14 दिसंबर की है। आज की वर्कशीट में भी हम प्रोबेबिलिटी पढ़ेंगे। क्वेश्चन टू कॉइन, जो कॉइन होता है, कॉइन में आपको पता है एक तरफ हेड होता है और एक तरफ टेल होता है, तो हम कॉइन से रिलेटेड ही क्वेश्चन करेंगे। Sachin and Aman wants to play video game, but to decide who will start to game they they toss a coin. उन्होंने क्या किया, कॉइन को टॉस किया। अगर हेड आएगा तो नमन विल स्टार्ट, अगर हेड आता है तो नमन स्टार्ट करेगा, अगर टेल आता है तो सचिन विल स्टार्ट. इसके बाद देखिए कॉइन टॉस हुआ, ये हेड है, ये टेल है, ये आपको पता ही है। टोटल पॉसिबल, अब देखिए एक बार हेड आ सकता है, एक बार टेल आ सकता है, इसके अलावा तो कुछ और नहीं आ सकता। तो total number of possible outcomes कितने हो जाएंगे, टू हो जाएंगे। तो वन प्लस वन क्या हो जाएगा, two. Number of favourable conditions to event, आपका जो प्रोबेबिलिटी हम कैसे निकालते हैं, ऊपर फेवरेबल कंडीशन होती है और नीचे टोटल होता है। टोटल हमारा आउटकम्स कितना है, टू, और ऊपर क्या आएगा, वन। वन क्यों आएगा, क्योंकि जो हेड आएगा तो भी एक ही बार आ सकता है और टेल जो है वो भी एक ही बार आ सकता है। तो वन बाय टू आपका क्या हो जाएगा, probability of getting a tail is half, half हो जाएगा। ठीक है, अब क्या है, decision for only two person can, अगर दो लोग हैं तो हम एक कॉइन से काम चला सकते हैं, लेकिन ज़्यादा लोग हैं तो क्या होगा, अगर हम दो कॉइन को टॉस करते हैं। अब देखिए तीन लोग आ गए, नमन, मोनू और सचिन। मोनू भी आ गया है। अब उन्होंने क्या किया, दो कॉइन टॉस किए। इफ बोथ हेड्स अपीयर, अगर दोनों हेड आते हैं तो क्या होगा, नमन स्टार्ट करेगा। अगर एक टेल आता है, अगर एक टेल आता है तो ये मोनू स्टार्ट करेगा। अगर दोनों टेल आते हैं तो आपका सचिन स्टार्ट करेगा। यहाँ देखिए head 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 tail tail head tail head tail tail, तो कितने पॉसिबल हो गए टोटल, वन टू थ्री फोर। कितने आउटकम्स हुए टोटल, आउटकम आपके कितने हो जाएंगे, फोर हो जाएंगे। ठीक है, अब आप एग्जाम नीचे देख लीजिए, इससे समझ आ जाएगा। हेड अगर दो है, एक हेड आता है यानी कि दोनों में हेड आता है, यहाँ पे इसने क्या बोला था, both head, both two head, तो यहाँ पे आप देखिए दोनों में हेड कब आ रहा है, एक ही बार तो ऐसा हो रहा है, तो हम क्या लिखेंगे वन, और टोटल आउटकम्स कितने हैं फोर, तो वन बाय फोर हो गया। इसके बाद टेल, अब टेल भी दोनों में टेल कब आ रहा है, एक ही बार आ पा रहा है, तो वन बाय फोर, तो सेकेंड वाला आपका क्या हो जाएगा, प्रोबेबिलिटी वन बाय फोर। फिर देखिए एक हेड एक टेल आए, अब एक टेल तो भाई किस किस में आ सकता है, एक टेल तो इसमें भी है और इसमें भी है, तो क्या हो जाएगा टू, और नीचे के total number of outcomes four, तो टू बाय फोर हो गया। चलिए अब एग्जाम्पल समझ लेते हैं। फर्स्ट एग्जाम्पल है कॉइन है जो टॉस किया गया है, what is probability of getting at least one head और सेम फेस। ठीक है, तो ये देखिए दो कॉइन है, एक कॉइन नहीं आएगा, ये टू कॉइन है, तो आउटकम्स दे रखे हैं आपको, चार आउटकम्स हो गए। अब क्या बोला हुआ है, एटलीस्ट वन हेड, तो वन हेड यानी कि इसमें भी है हेड, इसमें भी है और इसमें भी है, तीन बार हेड आ सकता है, तो तीन बटे कितना आ जाएगा, तीन बाय फोर। ठीक है, फिर सेकंड क्या पूछा है, the same face, same face का मतलब क्या हो जाएगा आपका, Number of outcomes having the same face two, यानी कि हेड हेड और टेल टेल, सेम फेस मतलब दोनों एक जैसे हों, तो ये तो सिर्फ दो ही बार आ सकता है, तो दो ऊपर आ जाएगा और नीचे total number of outcomes four आ जाएगा। टू बाई फोर को हम डिवाइड कर देंगे, वन बाई टू हो जाएगा। सेकंड क्वेश्चन देखिए, दो कॉइन है, उनको टॉस किया गया है, लेकिन वन ट्वेंटी टाइम्स टॉस किया गया है। उन्होंने क्या फाउंड किया कि जो टू टेल है वो कितनी बार आ रहा है, सिक्सटी टाइम्स आ रहा है, वन टेल कितनी बार आ रहा है, फोर्टी एट टाइम्स आ रहा है, और एक भी बार कोई टेल अपीयर नहीं हो रहा है ट्वेल्व टाइम्स। अब आपको प्रोबेबिलिटी निकालनी है फर्स्ट में टू टेल की। अब टू टेल कब आ रहा था, सिक्सटी टाइम्स, है ना, तो आपका ऊपर तो आ जाएगा सिक्सटी और नीचे टोटल कितना था वन ट्वेंटी, तो sixty by one twenty divide करके इतना आ जाएगा। सेकेंड में पूछा है वन टेल, अब वन टेल का कितना था फोर्टी एट, तो फोर्टी एट अपॉन में वन ट्वेंटी, तो आपका ये आंसर आ जाएगा। फिर है जीरो टेल, जीरो टेल का मतलब no tail, no tail twelve times, यानी कि ट्वेल्व अपॉन में वन ट्वेंटी। नीचे आपका टोटल एक जैसा ही रहेगा हर क्वेश्चन में, ठीक है, तो आपका आंसर आ जाएगा। आपको ये चीज़ पहले भी बताई गई थी कि जितने भी प्रोबेबिलिटी निकालते हैं उन सबका सम क्या होना चाहिए, वन होना चाहिए। जब हम इन सबको ऐड करेंगे तो देखना आपका आंसर वन आ जाएगा। चलिए क्वेश्चन देखते हैं, ट्राई योरसेल्फ। फर्स्ट है, if a coin is tossed five hundred times and the tail appears one fifty nine times, find the probability of getting a tail. कुछ नहीं करना आपको, वन फिफ्टी नाइन अपॉन में फाइव हंड्रेड इसका आंसर आ जाएगा। सेकंड है two coin, two coin test किए गए तो आपके कंडीशंस क्या हो जाएंगे, ये बनेगा कॉम्बिनेशन, ठीक है। एक getting at least one tail, कम से कम एक टेल हो, तो यानी कि एक टेल इसमें भी है, इसमें भी है और इसमें भी है, तो three by four. Getting no tail, no tail मतलब एक भी बार टेल नहीं आ रहा है, तो सिर्फ एक ही बार ऐसा हो रहा है, तो वन बाई फोर आपका इसका आंसर हो जाएगा। चलिए मैंने इसके आंसर्स लिखे हुए हैं, आप देख लीजिए एक बार वहाँ से। ये देखिए यहाँ से फर्स्ट का आंसर है आपका, ठीक है, तो आपका ज़ीरो पॉइंट थ्री वन एट आ गया डिवाइड करके। सेकंड में भी देखिए ये आपके आउटकम्स बन रहे थे चार, तो थ्री बाई फोर आएगा फर्स्ट कंडीशन में, सेकंड में वन बाई फोर। आप इसको डिवाइड करके भी लिख सकते हैं, आपका ज़ीरो पॉइंट सेवन फाइव आएगा और ये आएगा आपका ज़ीरो पॉइंट टू फाइव। तो यहाँ आपकी वर्कशीट कंप्लीट होती है। I hope आपको अच्छे से समझ में आई हो। तो प्लीज़ चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, कमेंट करें। Thank.